Petrol scooter से ज्यादा लोग अगर इलेक्ट्रिक के ऊपर मूव ऑन कर रहे हैं तो शायद आप में से कई सारे लोग शायद बात से एग्री ना करें, लेकिन ये बात बिल्कुल सच हो जाती है जिसके अंदर Electric Scooters की जो क्वालिटी रहती है वो पिछले कुछ समय में काफी ज्यादा इंप्रूव हुई है। और कई सारी ऐसी कंपनीज है जो सब पहले पेट्रोल स्कूटर ही बनाती थी, अब वो धीरे धीरे इलेक्ट्रिक के ऊपर कूद रही है। आप खुद देखिए जैसे रॉयल एनफील्ड जैसी कंपनी जो अपनी बुलेट के लिए जानी जाती है वो अब अपनी इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल के पूरे ब्रांड को ओपन कर रही है। आप इसे समझ सकते हैं कि मामला काफी ज्यादा सीरियस है। और ऐसा क्यों भी होना, क्योंकि सिंपल सी बात है कि पेट्रोल के जो प्राइसेस होते हैं वो मार्केट में बहुत तेजी से इंक्रीज हुए हैं, जहां पे दस रुपए पंद्रह रुपए पर किलोमीटर पड़ रहा है आज के समय में चलाना। वहीं आज के समय में इलेक्ट्रिक किसे से कंपेयर करें तो Electric scooter आप यहाँ पे आसानी से चला सकते हैं, जिसकी रनिंग कॉस्ट लगभग दस पैसे बीस पैसे पर किलोमीटर पड़ेगी। यस, इसी वजह से कई सारे जो लोग हैं वो आज के समय में इलेक्ट्रिक के ऊपर मूव ऑन कर रहे हैं। और आज के समय वो जमाना गायब हो चुका है जहां पे आपको लो क्वालिटी के सब स्टैंडर्ड इलेक्ट्रिक प्रोडक्ट देखने को मिलते थे। यानी कि अब अफोर्डेबल Electric Scooters भी आ गए और जो पुरानी और बेकार क्वालिटी के Electric scooter थे जिसे आप कुछ साल चलाओ फिर उसे कबाड़ में बेचो, वो वाला जमाना भी गायब हो चुका है। और जितनी भी थर्ड क्लास कंपनीज थी वो भी सब मार्केट से धीरे धीरे आउट हो गए और मार्केट में वही लोग टिके रहेंगे जो प्रोडक्ट अच्छा बनाएंगे, क्वालिटी अच्छी देंगे, लोगों को एक अच्छा एक्सपीरियंस यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे। इस वजह से मार्केट में ये एक इंप्रूवमेंट और चेंज आया है। और इसी वजह से जो Electric scooter जो रहते हैं वो मार्केट में धीरे धीरे पेनिट्रेट कर रहा है और ज्यादा से ज्यादा पॉपुलर हो रहा है। इवन बात करें पुराने ब्रांड्स की, जैसे Bajaj हो गया, Hero MotoCorp की Vida हो गई और TVS हो गया, ये लेगेसी प्लेयर्स है लेकिन फिर भी इलेक्ट्रिक के अंदर काम कर रहे हैं। ऐसी बात करें स्टार्टअप्स में ओला, Ather, सिंपल और भी कई सारे ब्रांड्स हैं जो यहाँ पे लगे हुए हैं। लेकिन यहाँ पे एक सिंपल सी बात ये थी कि यहाँ पे कई सारे लोग अभी भी रिलाई नहीं करते कि बैटरी की जो कॉस्ट रहेगी आगे चल के रिप्लेस करवानी पड़ेगी या इसके अंदर दिक्कतें आएंगी। वेल, आज के समय में इतनी हाई क्वालिटी बैटरीज की जरूरत पड़ रही है कि लोग पिछले चार साल पांच साल से अब इन्हें यूज कर रहे हैं तो उसमें कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं आ रही। हालांकि कुछ ऐसे रेयर केसेस आते हैं जिनमें से हजारों में से एक आध कोई केस होता है जिसके बैटरी के सेल के अंदर कोई प्रॉब्लम आ गई, लेकिन ये चीज भी आगे चल के बहुत ही ज्यादा नेग्लिजिबल हो जाएगी। तो अब बात करें सर्विस की तो ज्यादा मूवेबल कंपोनेंट्स नहीं होते, जिस कारण से रेगुलर सर्विस की यहाँ पे जरूरत नहीं पड़ती है, जिस वजह से स्कूटर की जो लाइफ रहती है इलेक्ट्रिक की वो कंपेरेटिवली ज्यादा रहती पेट्रोल की तुलना में। और पेट्रोल वाले जहां पे धीरे धीरे टाइम के साथ उसका एवरेज गिरने लगता है, इलेक्ट्रिक के साथ रेंज गिरने की प्रॉब्लम बहुत लंबे समय के बाद आती है। ये कुछ एडवांटेज रहते इलेक्ट्रिक के, और डिसएडवांटेज अब बस ये था कि कीमतें ज्यादा हुआ करती थी। लेकिन पिछले कुछ समय से हर दूसरी कंपनी ने अपने अफोर्डेबल प्रोडक्ट को निकालना शुरू जब से करा है तब से यहाँ पे एक लाख रुपए के अंदर काफी हाई क्वालिटी स्कूटर्स मिलने लगे। और दूसरी चीज यहाँ पर ये कि Electric Scooters की लुक Hero जैसी कंपनी अपना बेस्ट सर्विस प्रोग्राम भी लेकर आई है, जिसके अंदर बैटरी एज अ सर्विस आप इसे यूज कर सकते हैं, जिस वजह से पचास हजार रुपए में एक Electric scooter लीजिएगा और उसके बाद वन रुपये पर किलोमीटर जितना आप उसे यूज करेंगे आप उसे अलग से पे करेंगे। ये पिछले साल एमजी ने अपनी विंडसर ईवी के साथ लॉन्च किया था, जिस वजह से Electric scooter का जो मार्केट है वो तेजी से इंक्रीज हुआ है और लोग उसे यूज कर रहे हैं। और अगला पॉइंट जो लोग क्लेम करते हैं कि इसकी चार्जिंग यहाँ पे आप किधर करेंगे, तो सिंपल सी बात है चार्जिंग इनकी घर में हो जाएगी और आपको इसके लिए अलग से कोई भी बिजली का कनेक्शन लेने की भी जरूरत नहीं है। आप नॉर्मल कनेक्शन का भी यूज करके आप इसे आसानी से यहाँ पे यूज कर सकते हैं और नॉर्मली जैसे आप मोबाइल फोन को चार्ज करते हैं तो यूज कर सकते हैं। और डेफिनेटली कोई भी अगर आदमी अगर Electric Scooter को यहाँ पे यूज कर रहा है तो 10 किलोमीटर, 15 किलोमीटर, 20 किलोमीटर अगर दिन भर में चलाना है ना, उसके लिए इलेक्ट्रिक ज्यादा सेंस बनाता है एज कंपेयर टू पेट्रोल। और हाँ, आज के समय में जो हाई एंड Electric Scooters आ रहे हैं उनकी Performance पेट्रोल की तुलना में काफी ज्यादा बेटर देखने को मिलती है, जिस कारण से कई सारी कंपनीज आज के समय में प्रीमियम प्रोडक्ट भी बनाती है और कुछ मास मार्केट के लिए अफोर्डेबल प्रोडक्ट भी बनाते हैं जिनकी रेंज यहाँ पे कम होती है। और कुछ अगर ऐसे एग्जांपल हो तो one of the best example होगा Ather Energy का। Ather Energy ने कमाल के प्रोडक्ट बनाए, जहां पे पहले उनकी Ather की 450 स्कूटर आता था जिसके अंदर हाई क्वालिटी Performance और ओवरऑल एक हाई एंड Electric Scooter था, लेकिन अब उनका एक मास मार्केट Electric Scooter आता है जिसे वो फैमिली ओरिएंटेड स्कूटर कहते हैं, रिस्टा, जिसके अंदर बूट स्पेस भी काफी बड़ा है, Performance भी ठीक है, बैटरी लाइफ भी ठीक है, इवन बैटरी की वारंटी भी देते हैं जिसके अंदर डीप डिस्चार्जिंग की प्रोटेक्शन भी आपको देखने को मिलती है। यहाँ तक कि इसके सॉफ्टवेयर के फीचर भी काफी अच्छे हैं जो जेन जी वगैरह को काफी अच्छे लगते हैं। और 450 लाइनअप कई लोगों को बहुत पसंद आती है क्योंकि प्रॉपर टच स्क्रीन है, गूगल मैप्स का सपोर्ट है और ढेर सारे फीचर देखने को मिलते हैं जैसे रीजनरेटिव ब्रेकिंग हो गया, ट्रैक्शन कंट्रोल हो गया, जिस कारण से Ather का जो 450 है वो काफी अच्छी क्वालिटी में आता है और Ather का रिस्टा है। और आने वाले फ्यूचर में इतना कंफर्म है कि ये लोग अपनी इलेक्ट्रिक बाइक निकाल रहे हैं और अफोर्डेबल Electric Scooter भी निकालेंगे। बैटरीज पर भी ये लोग काम कर रहे हैं जिसके अंदर बैटरी के अंदर सेल पे ये लोग काम करके एलएफपी बैटरी के साथ निकालेंगे, हीटिंग की प्रॉब्लम नहीं हो। और ऑलराउंडर बात करें तो फीचर रिच, रिलायबल और ड्यूरेबल जो प्रोडक्ट रहता है ना, ये आपको Ather की तरफ से देखने को मिलता है। बस एक चीज रहती है कि Ather के प्रोडक्ट की क्वालिटी काफी ज्यादा प्रीमियम रहती है, लेकिन जो लोग एक बार Ather यूज करते हैं वो बार बार Ather के प्रोडक्ट के ऊपर ही जाते हैं क्योंकि उसके अंदर आपको रिलायबिलिटी और कंसिस्टेंसी देखने को मिलती है जो बाकी जगह से थोड़ा सा मिसिंग। इसके बाद जो अगली जो कंपनी जो यहाँ पे काफी अच्छा कर रही है वो है आज के समय में Hero MotoCorp. Hero MotoCorp के बारे में बात इधर ये थी कि Hero MotoCorp जो है वो आज के समय में अपना Vida स्कूटर लाई थी जिसके अंदर रिमूवेबल बैटरी थी, लेकिन उनका पुराने Vida स्कूटर नहीं चले, इसलिए उन्होंने वी एक्स टू नाम से नई सीरीज निकाली जिसके अंदर पहले तो सिंगल बैटरी डबल बैटरी वाले निकाले, जिसके अंदर रिमूवेबल बैटरी अभी भी एक घर पे भी आप इसे चार्ज कर सकते हो और अपार्टमेंट वाले लोगों के लिए सूटेबल है। ऊपर से उन्होंने अपनी प्रोडक्ट की कीमतें भी कम कर दी, 1 लाख रुपए तक ले आए और रेंज भी ये लोग ठीक ठाक यहाँ पे प्रोवाइड कर रहे हैं, जिस कारण से लोग अब Hero के Vida के वी एक्स टू के ऊपर अब धीरे धीरे मूव ऑन करेंगे। और ऊपर से बात है कि battery as a service programme लाने से बेनिफिट ये मिला कि जो आदमी जितना इसे यूज करेगा उस हिसाब से उसका वो एक अलग से पेमेंट करेगा, जिसे Affordability वाला जो सेगमेंट होता है ना वो बेस्ट प्रोग्राम का यूज करके Hero ने काफी ज्यादा कम कर दिया और ओवरऑल प्रोडक्ट भी उन्होंने इंटरेस्टिंग यहाँ पर बनाया। इसके बाद थर्ड पोजीशन पे जो कंपनी आती वो आती Bajaj की चेतक। देखो चेतक अपने पुराने लेगेसी नाम से आ रहा था और आज भी काफी ज्यादा बिकता है, लेकिन ये बात जाननी पड़ेगी आज भी one of the most strong material के साथ आता है, क्योंकि कई सारे लोग के दिमाग में अभी भी डर बन के बैठा हुआ है कि यार इलेक्ट्रिक मतलब है ना क्वालिटी हल्की होगी, प्लास्टिक मिलेगी। ये चीज Bajaj ने टोटली चेंज कर दी। Bajaj ने पूरी मेटल बिल्ड लेकर आ गया, जिस कारण से लोगों को एक प्रीमियमनेस का एहसास हुआ। दूसरी चीज, Performance भी अच्छी है, बैटरी के अंदर भी काम किया है, प्लस इन्होंने अच्छी रेंज भी यहाँ पे प्रोवाइड करी है और प्राइसिंग भी इन्होंने मेंटेन करी है। और Bajaj का नेटवर्क बहुत अच्छा है और जो नए चेतक के जो वर्जन निकाले उसके अंदर बैटरी का साइज भी काफी अच्छा और इंप्रूवमेंट भी करे और किसी भी थ्री पिन सॉकेट से आप इसे चार्ज कर सकते हैं। तो कुछ at least basic fundamental features पे इन्होंने काम किया। ऊपर से बात की जाए तो अपने अंदर नेविगेशन, ब्लूटूथ कंट्रोल, ऐसे अलग अलग फीचर्स को लाने से भी यहाँ पे लोगों के मन में एक पॉजिटिव ट्रस्ट बना था। और Bajaj चेतक काफी लंबे समय से number one best selling scooter बन के बैठा हुआ है। और फोर्थ पोजीशन पे बात करते हो यहाँ पे TVS है। TVS के जो iQube आती है वो मार्केट के अंदर काफी ज्यादा हिट और काफी ज्यादा सक्सेसफुल है। भले ही उसका डिजाइन आउटडेटेड हो चुका है, लेकिन फिर भी जो Electric Scooter लोगों को चाहिए वो देखने को मिलता है। और iQube का जो सबसे ज्यादा वर्जन जो सेल होता है मार्केट में 2.2 किलोवाट आवर वाला है। कोई भी छोटे शहर का इंसान अगर इसे लेना चाहता है और 15-20 किलोमीटर से ज्यादा उसे ट्रेवल करना ही नहीं, तो iQube उसके लिए बेस्ट है। और ये नो नॉनसेंस स्कूटर बन के सामने आए जिसके अंदर बेसिक फीचर्स तो आपको देखने को मिलते हैं, लेकिन अगर चाबी लगा के सिर्फ चलना है तो ये काफी अच्छा और सिंपल ऑप्शन हो जाता है, जिसे कई सारे लोगों ने यहाँ पे लिया और यहाँ पे उसे पसंद किया है। बस बात है कि डिजाइन और जो टेक्नोलॉजी होती है वो थोड़ी सी पुरानी है और उसे अब रिप्लेस करने की जरूरत है, जो शायद TVS वाले जरूर से यहाँ पे आगे करेंगे। और iQube का जो बेस मॉडल ये बिकता है वही है उसकी ताकत। जो हाई एंड मॉडल आते हैं वो उतने ज्यादा वैल्यू फॉर मनी या फीचर रिच लगते नहीं है। लेकिन इसके बाद बात करें तो कुछ कंपनीज है, जैसे कि बात करें River Indie या Simple One की बात करें, ये स्टार्टअप है, लिमिटेड रीजन तक काम करे, लेकिन अपने हिसाब से अच्छे Electric Scooter को बना रहे हैं। जैसे River Indie को एसयूवी ऑफ Electric Scooter कहा जाता है और यामाहा के साथ भी ये लोग यहाँ पे काम कर रहे हैं और शायद यामाहा भी इन्हीं के साथ अपना Electric Scooter यहाँ पे मार्केट में निकाल सकता है। Simple One जो है वो काफी अच्छा काम कर रही थी, डिसेंट Electric Scooter बनाया, लेकिन अभी भी इसे थोड़ा एक्सपेंशन करना यहाँ पे बाकी है। और बात करें हम यहाँ पे सबसे इंटरेस्टिंग प्लेयर की ना, तो वो यार आपकी ola electric आती है। एक जमाने में कुछ साल पहले तक ola electric नंबर वन हुआ करती थी और पिछले साल तक भी सबसे ज्यादा बेचा करती थी स्कूटर्स, लेकिन पिछले छह सात महीने में ola electric ने नंबर वन पोजीशन लूज कर दी है। सिंपल सा रीजन ये कि सबसे पहले तो ola electric के स्कूटर के अंदर इश्यूज आते थे जो उन्होंने अपनी हर जनरेशन के साथ इंप्रूव किया, और जनरेशन थ्री में जो इश्यूज थे, जो फिट एंड फिनिश या जो प्रॉब्लम थी, वो काफी ज्यादा यहाँ पे रिड्यूस कर दी। दूसरी चीज, उनकी सेल्स गिरने का एक रीजन ये भी था कि सर्विस के ऊपर ध्यान नहीं देना था, तो अब धीरे धीरे सर्विस के ऊपर ध्यान दे रहे हैं। और तीसरी चीज ये थी कि स्कूटर्स की कीमत पहले कम रखते थे, लेकिन अब मैंने देखा कि स्कूटर्स की कीमत इन्होंने ज्यादा कर दी है। जहां पहले सबसे सस्ते में ola electric आता था, अब सबसे affordable electric scooter Ola electric के नहीं रहे, ये लोग थोड़े से प्रीमियम कैटेगरी में जा रहे हैं। और जो स्कूटर्स उन्होंने लॉन्च किए थे अब सबकी कीमत लॉन्च प्राइस से ज्यादा हो चुकी है, जिसका इंपैक्ट इनकी सेल्स के ऊपर पड़ा है। और अगली जो प्रॉब्लम इनके साथ ये थी कि ये लोग उन्होंने प्रोडक्ट बहुत ज्यादा अनाउंस कर दिए थे लेकिन सड़कों पर आए नहीं। तो अब धीरे धीरे इनके जब प्रोडक्ट सड़कों पर आएंगे जैसे कि इनकी मोटर बाइक अभी लिमिटेड अवेलेबल है, अब धीरे धीरे वो अब मार्केट में आएगी, लोगों को उसका रिस्पॉन्स मिलेगा, फिर जाके इनकी जो सेल्स होंगी ना आगे चल के बूस्ट होंगी। एल्स देखा जाए तो अभी थोड़ा सा इनका मामला ठंडा रहेगा। हालांकि ola electric के पास एक छोटी सी चीज ऐसी जो किसी भी कंपनी के पास नहीं है, वो है उनका भारत सेल, जिसे 4680 सेल भी कहते हैं। और ये बिल्कुल वैसे ही फॉर्म फैक्टर में डिजाइन है क्योंकि similar kind of cell use किया जाता है टेस्ला के साइबर ट्रक के अंदर, लेकिन अभी भी कोई प्रोडक्ट उनका मार्केट में नहीं आया। एक बार ये सेल मार्केट में आ जाए, लोग इसके प्रोडक्ट्स अगर एक बार इसको यूज करना शुरू कर दे तो मार्केट में गेम चेंजर वाली चीज साबित हो सकती है। क्योंकि अभी तो बाकी जितनी भी कंपनीज अपने सेल को यहाँ पे यूज कर रही है वो सारे चाइना या कोरिया बाहर कहीं से मंगाती है, जिस कारण से आने वाले समय में ओला को एक क्रेजी एडवांटेज मिल सकता है। तो आने वाला फ्यूचर इनका काफी अच्छा है। बस बात ये रहेगी कि ओला के प्रोडक्ट्स रहते हैं ना, अब थोड़ा टाइम लेके आ रहे हैं, जो कि मैं बोलूँगा एक अच्छी बात है, क्योंकि इन्होंने बहुत सारे प्रोडक्ट अनाउंस कर दिए, बहुत सारी बाइक्स दिया, बहुत कुछ बता दिया, लेकिन सड़कों पे लिमिटेड है। अगर जो उनके सड़कों पे जो लिमिटेड प्रोडक्ट है वो धीरे धीरे टाइम पर आए और सही प्राइसिंग पर अगर मार्केट के अंदर आए, तब जाके लोग यहाँ पे इनके प्रोडक्ट के ऊपर ट्रस्ट करेंगे और उसके बाद ये फिर से बिकना यहाँ पे शुरू हो जाएंगे। क्योंकि बीच में क्वालिटी और सर्विस वाले इशू से काफी ज्यादा यहाँ पे डैमेज यहाँ पे होने हुआ था। हालांकि कंपनी प्रोडक्ट बना रही है, स्टेबल प्रोडक्ट बनाए, जल्दीबाजी ना करे, तो ये कंपनी लॉन्ग टर्म में काफी अच्छा खेल सकती है और आगे आगे चल के भी इसके प्रोडक्ट मार्केट में काफी कमाल कर सकते हैं। लेकिन इनके प्रोडक्ट के बारे में हम तभी बात करेंगे जब एग्जैक्टली सड़कों पर आ जाए और सेल की क्वालिटी यहाँ पे तभी टेस्ट होगी। लेकिन ये भी कंपनी भी यहाँ पर लगी हुई है। इसके अलावा ओवरऑल बात करूँ तो Electric Scooter का जो मार्केट है ना, आने वाले समय में काफी ज्यादा एक्साइटिंग हो सकता है, जहां पे आपको मल्टीपल Electric Scooters भी मार्केट में देखने को मिलेंगे। और हो सकता है जो लोग अभी पेट्रोल ले रहे हैं वो धीरे धीरे सेगमेंट खत्म होता चले जाए और लोग धीरे धीरे इलेक्ट्रिक के ऊपर ट्रांसफॉर्म होते चले जाए। क्योंकि इलेक्ट्रिक के ऊपर अभी भरोसा करने में लोगों को समय लगेगा, लेकिन एक बार लोगों ने कभी इलेक्ट्रिक को यूज कर दिया तो शायद पेट्रोल के ऊपर शायद दोबारा से वापस ना आए। और वही एक चीज मार्केट में यहाँ पर हो रही है। देखते हैं यहाँ पे फ्यूचर क्या रहता है। हर एक कंपनी अपने अपने हिसाब से काम कर रही है, अलग अलग चीजें डेवलप कर रही है और इनोवेशन भी इंडिया के अंदर काफी ज्यादा यहाँ पर हो रहा है, जिस कारण से लोग हैं, जैसे बात करें सेल टेक्नोलॉजी का या फिर मोटर के अंदर क्या टेक्नोलॉजी लगती है वो, या फिर बिल्ट सॉफ्टवेयर के अंदर जो काम हो रहा है, फीचर्स के अंदर काम हो रहा है, जो महंगी महंगी कारों के फीचर होते थे वो उठ उठ के अब Electric Scooter के अंदर आ रहे हैं एक एक लाख के, वो यहाँ पर भी देख के काफी अच्छा काम लगता है कि यहाँ पर भी अलग टाइप का रिवोल्यूशन यहाँ पर क्रिएट हो रहा है। देखते हैं Electric Scooters की आगे चल के कहानी क्या रहती है। मेरे को लगता है कि एक दो साल में पेट्रोल की सीरियसली काफी बड़े सेल को यहाँ पे खाने लगेंगे धीरे धीरे, जब प्रोडक्ट और मैच्योर हो जाएगा और बेटर क्वालिटी यहाँ पर आने लगेंगे। बाकी आप लोग क्यों नहीं बताते, क्या आप लोगों ने कभी किसी Electric Scooter को यहाँ पर यूज किया है और आप लोग का एक्सपीरियंस कैसा रहा है? अपनी बात पीछे कमेंट बताना ना भूलना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.